नमस्क्र दोस्तों, मैं राजनतिवारी आप सभी लोगों का मेरे स्चेज जोतिश मंत्र में हारदेख स्वागत परदाओं आपने अक्सर संतों और महत्माओं के नाम के आगे श्री-श्री-108 या श्री-श्री-1008 जैसे टाइटल लगे देखे होंगे तो क्या ये स्री-श्री-108 और स्री-श्री-1008 के वरड़ टाइटल है या उनकी कोई उपादी है या उल्ली एक आदर सूचक शब्दी ही है या इके अलावा भी कुछ है तो हम आज की वीडियो में जानेंगे कि किन लोगों के नाम के आगे इस टाइप के टाइटल मतलब स्री-श्री-108 या स्री-श्री-1008 जैसे टाइटल लगते हैं साथ ही हम ये भी जानेंगे कि आखे सनातन धर्म में 108 का क्या महत्व है, 108 जो नंबर है उसका क्या महत्व है, क्यों मालक में 108 मोती होते हैं, क्यों किसी भी भगवान के मंत्रों का 108 वार जाप करते हैं, क्यों ऐसा होता है कि किसी भी देवि देवता के 108 परिक्रमा करते हैं, क्यों ऐसा होता है कि किसी भी देवि देवता के नाम 108 होते हैं, ऐसे बहुत से कोशन हैं, ऐसे बहुत से चीज़े हैं जिनके बारे में आज हम इस वीडियो में जानेंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इससे सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि आने मेरे जुद्धरदी व्यविट्य है उसको आप देख सकते हैं तो प्रश्न यह उच्टा है कि आखिर 180 क्यों 109 क्यों नहीं 909 क्यों नहीं, 9999 क्यों नहीं, कोई से भी हो सकता है, तो 108 ही क्यों लिया गया, तो चली मैं इसके आध्यात्मिक, वेज्ञानेक, गडितिक, इन सभी पहलियों पर आपको जानकरी दूँगा, कि आखिर क्यों हमारे सनातन धर्म में 108 का इतना वहत्र है, जैसे कि आपको पता है कि हमारे सनातन धर्म यदि की हिंदू धर्म में परम तर्फ किसको मना है, ब्रह्म को, और ब्रह्म से ही सक्क्य उद्पत्ति हुये, और यदी हम ब्रह्म के अक्षरों को उनके क्रमानुसार जोड़े, जैसे और प्लस रव इक्वल टू 23 प्लस 23 प्लस 23 प्लस 25 इक्वल टू 108 तो ब्रह्म भी 108 को ही सुचित करता है और क्योंकि ब्रह्म ही सबसे बड़ा है उसी प्रकार से अगर हम 108 जो नमबर है उसके सभी अंक को जोड़ें यानि की 1 प्लस 0 प्लस 8 तो उसका अंसर आता है 9 उसका योग आता है 9 और जैसे के आपको पता है कि 9 यानि नो जो होता है वह पुर्णांख है यानि की largest number है हम इसे ही मानते है गणित में इसे ही बानते है कि no जो है वह सबसे largest number है बंडिजेट का इस तरह से हम कह सकते है कि जो 108 है वह प्रम ब्रह्म है अगर इसको दूसरी तरी से समझे जाए तो जो ब्रह्म है वो पूर है और ब्रह्म का जो symbolic form है वो है om aksha इसी तरह से ब्रह्म का जो mathematical form है वो है 108 या 108 है इस तरह से ब्रह्म, शून्यता और अनन्त विश्व के सयोग को ही 108 कहा गया है चलिए मैं 108 के कुछ बेग्यानिक रोचक तर्थ बताता हूँ अगर आप सूर्य और प्रत्वी के बीच की जो डिस्टेंस है उसको अगर सूर्य के डाइमेटर याने सूर्य के ब्यास से डिवाइट करते हैं तो उसका अंसर आता है 108 इसका मतलब यह हुआ कि आप सूर्य और प्रत्वी के बीच में 108 सूरज रख सकते हैं चलिए दूसर तत्थ बताता हूँ अगर आप सूर्य के डाइमेटर को याने सूर्य के ब्यास को अगर प्रत्वी के ब्यास से डिवाइट करें तो भी उसका अंसर 108 आता है इसका मतलब यह हुआ कि चंद्रमा और प्रत्वी के बीच हम 108 चंद्रमा रख सकते हैं तो यह तो हो गया उसके बेग्यानिक महत हुआ चलिए आपको जोतिश महत बता हुआ आपको जिसे पता है कि जोतिश में 9 ग्रह होते हैं और 9 ग्रह को अगर अगर कम्प्लीट साइकल करना है तो उसको 12 राश्यों से होकर गुजरना पड़ता है जैडिकि 9 का इंटू अगर हम 12 में गरते हैं तो आता है 108 है दूसरे तथ्य बताता हूं वह भी जोतिश से रिलेटेड है जैसे कि आपको पता है कि जो नक्षक्र होते हैं वह कितने होते हैं 27 27 टोटल नक्षक्र होते हैं और आपको यह भी मानुप होना चाहिए कि एक नक्षक्र में तो अगर हम 27 का 4 से इंटू करते हैं तो उसका आंसर भी 108 ही आता है यह हुआ उसके जोतिशी महत्व तो इसे कई तथ्याय जिनके अधार पर हम कह सकते हैं कि 108 का हमारे सनातन धर्म में कितना जादे महत्व है चले मैंने एक बात और बता नहीं थी कि किन लोगों के नाम के आग सकते हैं जैसी कि आपको पता है कि सनातन धर्म में या हिंदू धर्म के अनुसार हमारे कुल 108 उपनिशद है तो जो व्यक्ति को इन 108 उपनिशदों का ज्यान होता है या उन लोगों ने इन उपनिशदों का अध्यन किया होता है उसका ज्यान होता है ऐसे लोगों के नाम के आगे हम स्री स्री 108 लगा सकते हैं या फिर आयरवेर के अनुसार हमारा जो शरीर है उसमें कुल 108 एनर्जी पॉइंट है उर्जा के शोध है या कह सकते उर्जा के बिंदू है तो जिन लोगों ने उन सभी 108 जो एनर्जी पॉइंट है उनको चाक्रत कर लिया है ऐसी लोगों के आगे भी एसी संतो महत्माओं के नाम के आगे भी हम स्री स्री 108 या स्री स्री 118 लगा सकते हैं तो यह थी जानकरी सनातन धर में 108 का क्या मैत है अगर आपको यह मेरे वीडियो पसंद आया हो और उसमें दी के जानकरी अगर रोचक हो अच्छी लगी हो तो प्लीज आप प्रेरित करता है अच्छे से चिंबी बनाने के लिए तो चलिए आज के लिए इतना ही मिलते हैं एक नए वीशे के साथ तब तक आप रहे कुश और मुझी दीजिया क्या चाहिए